तो किसान भाइयों, आकलन और मूल्यांकन मैं आपसे बात कर रहा था, ये दो अलग अलग शब्द हैं। अगर हम सबसे पहले बात करें आकलन की, तो आकलन किसी भी कार्यक्रम को करने के पहले, किसी भी कार्य को करने के पहले जब हम अपनी स्थिति को देखते हैं कि वास्तव में जिस काम को हम करने जा रहे हैं उसके लिए हमारे पास क्या संसाधन है, क्या जानकारी है, और अपनी क्षमता को हम नापते हैं, तो ये आकलन है। दूसरी तरफ अगर हम किसी कार्यक्रम को जिसको हम कर चुके हैं और करने के बाद अगर उसका हम विश्लेषण करते हैं कि हमने कितना सीखा है, जितनी हमारी क्षमता थी उसके अनुसार हमने जो सीखा है वो मूल्यांकन कहा जाता है। तो इस कार्यक्रम में, और जब हम मूल्यांकन करते हैं तो मूल्यांकन की जो प्रक्रिया है ये ट्रेनी और ट्रेनीज दोनों के लिए होता है। जो ट्रेनिंग दे रहा है उसका भी मूल्यांकन होता है, क्योंकि जितनी बात बताई गई वो सारी बातें लोगों के समझ में आ गई या नहीं। अगर नहीं समझ में आई तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं ट्रेनिंग देने का जो तरीका है उसमें कोई फॉल्ट है, जिससे कि कम्युनिकेशन इफेक्टिव नहीं हो पाया, बात सही ढंग से पहुंच नहीं पाई। तो अनुदेशक और प्रशिक्षार्थी दोनों का जब अगर हम बात करें तो मूल्यांकन दोनों का होता है। इसलिए अगर हम ट्रेनिंग दे रहे हैं तो आप हमारा लगातार मूल्यांकन कर रहे होते हैं, और जब आप ग्रहण कर रहे हैं, अंत में जब आपका एक क्वेश्चन अगर पूछा जाता है, उसके जो बताया गया है उसके बारे में प्रश्न होते हैं, आप जो जवाब देते हैं उस जवाब के अनुसार आपका मूल्यांकन होता है। तो इस तरह से आकलन और मूल्यांकन एक ऐसा पहलू है जो हमें हेल्प करता है, हमें असेस करने में कि वास्तव में हमारी क्षमताएं क्या हैं, कहाँ कमियां हैं, कहाँ हमें इम्प्रूव करने की जरूरत है, जिससे कि हम बेहतर तरीके से किसी कार्य को कर पाए।
तो आप सभी लोगों ने अपने पास कॉपी पेन तैयार कर लिया होगा और संभवतः कुछ इसमें जो आगे क्वेश्चन है छोटे छोटे आंसर देने हैं, एक लाइन में, एक शब्द में। आप 1 से 10 तक क्वेश्चन हैं जिनके बारे में आपको जो भी जानकारी है कागज पर लिखें, बाद में हम उनका उत्तर बताएंगे। आप उस उत्तर के अनुसार देख लें आपने कितना किया है और फिर अपना कमेंट कहाँ आपको लगता है क्या और चीजों की जानकारी चाहिए तो आप ग्रुप में शेयर कर देंगे। यहाँ सामने दो चित्र दिखाए गए हैं और दो चित्रों में आपको सामने नाम लिखे हुए हैं चार, कतला, रोहू, मांगुर, महासी। पहला चित्र किस मछली का है? आप कागज पर लिख लें नंबर 1 के सामने मछली का नाम, या आ आ ई ई लिखा हुआ है वो लिख लें, जो भी आपके लिए कन्वीनियंट हो। दूसरा प्रश्न भी वही है, मछली का एक चित्र है, आपको मछली का नाम बताना है। मछली का नाम वही चार है, कतला, रोहू, मांगुर, महासीर। आगे आपके सामने चार प्रश्न और हैं। मत्स्य पालन हेतु तालाब तैयारी का उचित समय क्या है? जो भी आप समय महसूस करते हैं, जनवरी से लेकर के दिसंबर तक, वो आप लिख लें। मछली पालन में सामान्य रूप से कौन कौन सी मछलियां पाली जाती हैं? कौन कौन सी मछलियां पाली जाती हैं? अगला प्रश्न है, मछली पालन हेतु बीज कहां से प्राप्त होता है? जहां से प्राप्त होता है उस जगह को क्या कहते हैं? छठवां प्रश्न है, क्या मछली पालन हेतु मिट्टी पानी की जांच भी होती है? अगर होती है तो हाँ लिख दें, नहीं होती है या नहीं जरूरत है तो ना लिख दें।
मछलियों को आहार देने का क्या समय होना चाहिए? सातवां प्रश्न है, मछलियों को आहार देने के लिए क्या समय होना चाहिए? नौवां प्रश्न है, आठवां प्रश्न है, मछलियों को आहार किस प्रकार देना चाहिए? मछलियों को कितना मत्स्य आहार देना चाहिए? मछलियों को कितना मत्स्य आहार देना चाहिए? अंतिम प्रश्न है, यदि तालाब में मछली मर जाए तो क्या करना चाहिए? यदि तालाब में मछली मर जाए तो क्या करना चाहिए? ये 10 प्रश्न थे। एक बार पुनः जांच लें। तो।
अब हम लोग उत्तर देखें। पहला प्रश्न है, जो पिक्चर दिखाई जा रही है, भैया स्क्रिबल न करें। आप लोगों में से पार्टिसिपेंट्स में जो लोग स्क्रिबल कर रहे हैं प्लीज। हाँ, पहला प्रश्न है, ये चार नस्लों में, यहाँ गाय की नस्लें लिखी हुई हैं, गाय नहीं मछली की नस्लें हैं ये। इसमें पहला प्रश्न है, इनमें से कौन मछली है पहली? तो कतला, रोहू, मांगुर, महासीर। ये पहला पिक्चर है कतला का। दूसरा पिक्चर है, आप करेक्ट कर लें, दूसरा पिक्चर है मांगुर का। एक गिल्स से सांस लेने वाली है मछली पहला कतला, और दूसरा लंग्स से सांस लेती है वो है मांगुर। कैट फिशेज में आती हैं। संक्षिप्त शब्दों में उत्तर दें। मत्स्य पालन हेतु तालाब की तैयारी का उचित समय क्या है? तो मत्स्य पालन के लिए तालाब की तैयारी का उचित समय गर्मियों का जो टाइम होता है, जिस समय बारिश नहीं हुई है उस समय तालाब के लिए आप तैयारी कर लें। मई जून बेस्ट टाइम है, अप्रैल से शुरू करके मई जून में तैयारी कर लें। मछली पालन में कौन कौन सी मछलियां पाली जाती हैं? मत्स्य पालन में देखिए, इंडियन मेजर कार्प में तीन मेजर कार्प हैं, रोहू, कतला, नैन, मृगल। ये इंडियन मेजर कार्प कही जाती हैं। और इसके अलावा जो विदेशी नस्लें हैं उसमें ग्रास कार्प और सिल्वर कार्प, ये पांच मछलियां जो सामान्य रूप से पाली जाती हैं। कैट फिशेस में मांगुर, इंडियन मांगुर, भारतीय मांगुर मछली पाली जाती है। थाई मांगुर बैन है। थाई मांगुर को नहीं पालना क्योंकि हमारे सिस्टम में इंटर करके ये दूसरी मछलियों को खा जाती है, इसलिए ऐसी मछलियों का पालन वर्जित है। मछली पालन हेतु बीज कहाँ से प्राप्त होता है? जहां से मछली पालन का बीज प्राप्त करते हैं उसे हैचरी कहते हैं, फिश हैचरी। ठीक।
उसे हैचरी कहते हैं। क्या मछली पालन हेतु मिट्टी पानी की जांच होती है? उत्तर हाँ ना में देना है, हाँ होती है, क्योंकि इससे आपको पता चलता है कि हमारे तालाब का पीएच कितना है और मिट्टी की कंसिस्टेंसी कैसी है। क्योंकि अगर लाइट सॉइल है, हल्की मिट्टी है, तो पानी ज्यादा सूखेगा, तेजी से सूखेगा, पानी का नुकसान ज्यादा होगा, इसलिए लगातार पानी देने की जरूरत पड़ेगी। अगर भारी मिट्टी है तो पानी रुकेगा और इसके बाद न्यूट्रिएंट स्टेटस क्या है उसकी भी जानकारी हो जाती है मिट्टी के साथ। तो इसलिए मिट्टी और पानी की जांच आवश्यक है। अगला है, मछलियों को आहार देने का समय क्या होना चाहिए? सामान्य रूप से सुबह या शाम, कोई भी एक समय आप तय कर लें और जब दें लगभग उसी समय रोज दें, क्योंकि बायोलॉजिकल क्लॉक है, दिमाग में एक घड़ी होती है, जैविक घड़ी, सभी एनिमल और सभी, यहाँ तक कि मनुष्यों में भी ये होती है। जैसे ही आप रोज अगर खाना सुबह नाश्ता 8 बजे करते हैं तो सुबह 8 बजे आपको नाश्ता करने की इच्छा अपने आप जागृत हो जाएगी। एक मिनट, हाँ, उनको कनेक्ट कर लिया है ना, अच्छा ठीक है। तो सुबह 8 बजे आपकी नाश्ता करने की इच्छा जागृत हो जाती है। इसका मतलब कि जो बायोलॉजिकल क्लॉक है वो काम कर रहा होता है। पशुओं में भी ऐसे ही होता है, पक्षियों में, मछलियों में, सभी में। तो आप उनको अगर सुबह आहार देते हैं तो सुबह दीजिए, शाम को देते हैं शाम को दीजिए, लेकिन एक निश्चित समय पर आहार प्रतिदिन देना चाहिए। मछलियों का आहार किस प्रकार देना चाहिए? देखिए, हाँ, आहार किस प्रकार देना चाहिए? आहार देने के लिए मछलियों को जब हम आहार देते हैं तो सामान्य रूप से फ्लोटिंग, जो ऊपर तैर रहा है उसको तो मछलियां खा लेती हैं, लेकिन अगर सेटल होकर के नीचे चला जाता है तो उसका बहुत कम प्रयोग हो पाता है। तो इस वजह से ऐसा आहार देना चाहिए जो ऊपर अगर तैर रहा है तो उसका ज्यादा से ज्यादा उपयोग हो जाता है। और इसीलिए कई बार एक बास्केट के भीतर, जो फ्लोटिंग बास्केट हो, उसके भीतर भी कहा जाता है कि आप आहार डाल दीजिए और धीरे धीरे मछलियां उसको खाती रहेंगी। आजकल आहार आ गए हैं जो तैरते हुए होते हैं, फ्लोटिंग होते हैं, उनको अगर हम डाल देंगे तो पानी पर ऊपर तैरते रहेंगे और कुछ देर में मछलियां उसे खा लेती हैं।
मछलियों को कितना मत्स्य आहार देना चाहिए? अगर हम अब आहार हम दे रहे हैं तो कितना एक तालाब में हमें कितना आहार देना है। सामान्य रूप से जो रिकमेंडेशन है वो 2 से 3% शरीर भार का होता है। तो अगर आपने कितनी मछली तालाब में डाली है और औसत रूप से एक मछली का साइज कितना है, हम इसको तालाब में जितनी मछली डाली है लगभग गिनती हमारे पास होती है कि एक तालाब में हमने 2000 डाला है या 5000 डाला है, और जो मछली डाली है जिस समय डाली थी वजन कितना था, हर 15 दिन पर एक महीने पर हम मछली निकाल करके वजन लेते रहते हैं। 10 मछलियों का वजन ले लिया तो हमें पता चल जाता है कि औसत रूप से मछलियों का वजन कितना है। तो उससे हमें तालाब में मछलियों का वजन मालूम रहता है कि लगभग इतने कुंटल मछली है। अगर 1 कुंटल मछली है तो हमें उस पर 2 किलो या 3 किलो फिश फीड देना है। ये सामान्य तरीका है मत्स्य को आहार देने का। यदि तालाब में मछली मर जाए तो क्या करें? मछली अगर तालाब में मर जाती है तो आपको पहली चीज तो उसके कारण का पता लगाना है कि किस कारण से मृत्यु हुई है, और दूसरा उसको गड्ढा खोद करके दबा देना है, नष्ट कर देना है, बाजार में बेचना नहीं, क्योंकि निश्चित रूप से कई बार कुछ समस्या होती, बीमारियां होती हैं, उसकी वजह से उनकी मृत्यु होती है। तो ऐसे में बीमारी फैलने की संभावनाएं होती हैं। तो इस वजह से अगर कोई मछली मर रही है तो उसका जांच करके और उसको नष्ट कर दें। ये आपके सामने 10 प्रश्न थे, 10 के उत्तर आपको बताए गए। अब आप अपना assesment कर सकते हैं, अपना आकलन कर लें कि आपने 10 में से कितने उत्तर सही दिए हैं, और जहां आपको लगता है कि इन चीजों पर बात करने की आवश्यकता है तो उन चीजों पर आप हम व्हाट्सएप ग्रुप में डाल देंगे, तो आपके साथ उस विषय पर बात करने के लिए किसी एक्सपर्ट को बुलाया जाएगा। ये आज आकलन के विषय में था। हमारे साथ जुड़ चुके हैं पंतनगर विश्वविद्यालय से डॉक्टर राम। डॉक्टर राम जुड़े हुए हैं, वो आपसे इसके विषय में फिश पालन, मत्स्य पालन के विषय में जानकारी देंगे। शर्मा जी अगर मेरी बात सुन रहे हैं तो डॉक्टर राम का परिचय कराएं और बताएं।
जी सर आप अपना परिचय दें। डॉक्टर साहब पंतनगर विश्वविद्यालय से जुड़े हैं डॉक्टर साहब हमारे साथ।
डॉक्टर राम क्या हमारे
राम जुड़ रहे हैं क्या? हाँ जुड़े हैं डॉक्टर राम। क्यों, क्या हो रहा है, जुड़ नहीं रहे? हाँ सर, मैं उनको जोड़ रहे हैं।
ओपनिंग बस सेकंड।
बस ठीक है डॉक्टर साहब, बहुत अच्छा है, आपको तकलीफ दिया, लेकिन हमारे किसान भाई जुड़े हुए हैं जो नई जानकारी चाहते हैं और आप लोगों से सदैव सहयोग मिलता रहता है। टेक्नोलॉजी ने ये काम बड़ा अच्छा कर दिया है कि आप कहीं रहें, आपकी सेवाएं मिल जाती हैं।
आवाज सब फुल आवाज।
ठीक से ये ओपन हो जाए पीपीटी ने ले लो।
ठीक है, हो जाएगा।
पहले दिए रहते तो जो है सब कुछ करके जो है अब ये क्यों नहीं खुल रहा है,
जी जी जी, तो थोड़ा सा कम्युनिकेशन में,
तुरंत खुल जाता है।
हाँ नहीं, थोड़ा सा साइज बड़ा होगा तो इस वजह से दिक्कत होती है।
दूसरा कोई सॉफ्टवेयर है खुले ये?
21.72 MB है डॉक्टर साहब, थोड़ा सा बड़ी फाइल है।
अरे नहीं, हाँ,
फिर से एक बार ट्राई करें। डॉक्टर साहब एक दिक्कत है,
चलिए हमें जो है
ये फाइल के आप मुझे भेज सकते हैं,
क्या पता डाउनलोड कर वर्किंग ऑन it.
क्योंकि इस फाइल में कृति देव में है, कृति देव डिस्प्ले हमारा मोबाइल नहीं करता है, एंड्रॉयड सिस्टम कृति देव फॉन्ट को नहीं पहचानता है।
क्या करूँगा,
अभी तो सर यहाँ चलिए और
कैसे वैसे देता हूँ बस।
है तैयार।
छोटा वाला, ये मोटा चलता है बहुत।
लगाएंगे ये समेकित मत्स्य पालन।
हम मांग रहे हैं।
इंग्लिश स्कूल है समेकित मत्स्य पालन, ये नहीं, समेकित मत्स्य पालन।
फिर पर ट्रेनिंग चला रहे हैं।
सुनो ये वाला, ये ना कहा, ये नहीं, ये वाला इसका ये कर रखा है डॉक्टर साहब ने।
सर एक समेकित वाला ये है ना, आप ही ने तो बोला। अरे सर दो दो मत रखा करिए, कंफ्यूजन हो जाता है। हेलो
हाँ ये कर दीजिए।
जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
मत्स्य आहार नहीं, आहार हटा दो, आहार नहीं, आहार हटा दो,
मुझे आप 10 मिनट दीजिए, मैं आपसे 10 मिनट बाद बात करती हूँ।
मत्स्य आहार नहीं, हटा दो, ये हटाओ,
ओके ओके
समेकित कर लो यार, आहार नहीं कहाँ गए?
सर, मैं कर तो रही हूँ, ये समेकित एक ही तो है आपका, यही तो है,
अरे पीला था, दूसरा था ना ये,
अभी यही है आपके इसमें पड़ा हुआ।
चलो ठीक है।
पहले मैं इसको ज़रा वो कर दूँ, जूम पे शेयर, तभी तो पता लगेगा। शेयर कर दिया है और आप इसको
कितने लोग हैं? हेलो नमस्कार, इसमें है आवाज़ आ रही है?
जी नमस्कार सर। जी नमस्कार सर।
नमस्कार, ये एक मिनट बानी, हाँ नमस्कार। ये जो है ना, ये स्लाइड को जो है ना, ओके ओके ठीक है।
क्या करूँ, आप यहाँ से मूव करेंगे।
हाँ नमस्कार, आप लोग जो है, हम लोग जो है बताएंगे मत्स्य पालन जो हमारे पास है, इंटीग्रेटेड फिश कल्चर जो है, ठीक है। हम लोग जो है कैसे हम लोग जो है एक ही उससे, जैसे बकरी पालन है, मछली पालन है, ये मछली पालन कैसे करेंगे, बकरी पालन है, बतख पालन है, मुर्गी पालन है, इन सब से हम लोग कैसा ये मुनाफा कमाएं, ठीक है। ये जो है मछली पालन जो है एक बहुत बड़ा युवाओं के लिए अच्छा रोजगार का साधन है, ठीक है, जिससे हम लोग कैसे अपनी आय बढ़ाएं, ठीक है। इससे और मछली जो है, मछली में आपको सबको पता है, मछली में ये प्रोटीन का बहुत अच्छा सोर्स है। मछली पालन के साथ हम लोग क्या क्या, बकरी पालन है, बतख पालन है, मुर्गी पालन है, डेयरी पालन है, ये सब कर सकते हैं, ठीक है। ये सब जो है इंटीग्रेटेड फिश कल्चर के अंदर समेकित मत्स्य पालन के अंतर्गत आता है, ठीक है।
एक चीज आप
इसमें जो है क्या होता है कि हम लोग जो है मछली पालन के साथ साथ ये सब करने से क्या होता है कि जो मछली का जो
पैसा आप देते जाए
चारा होता है ना, अगर हम ये चीजें करें तो इससे मछली का चारा बहुत कम हो जाता है, ठीक है।
बस।
इसमें जो है जो उसकी जो हम उर्वरकता है, ये जो जैसे बकरी पालन है और चीजें हैं, कई चीजें हैं जो है, इससे जो मछली पालन में जो है तो उसका खाने का खर्चा, जो उसका जो फीड होता है कम आता है। तालाब का पानी जो है, जो हम लोग तालाब का पानी सिंचाई के लिए यूज करते हैं, इससे भी जो है, जो जैसे आपके जो है कुछ हॉर्टिकल्चर है उसमें भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सब जो है मतलब हम लोग जो बकरी पालन, मुर्गी पालन, बतख पालन या गाय भैंस, ये सब जो हम कैसे करें, ये सब के साथ जो है हम आजकल ऐसी ऐसी जिंदगी हो गई है कि हम एक केवल मछली पालन करके ही हम अपना जो है गुजारा नहीं कर सकते हैं, ठीक है। मछली पालन से ही, तो इसके साथ हम लोग क्या बकरी पालन कर लो साथ में ना, मुर्गी पालन कर लो, ठीक है। तो ये सब जो है कई व्यवस्था से हम लोग जो है इससे मतलब अपनी इनकम को बढ़ा सकते हैं। तो इसको इनकम को बढ़ाने के लिए हम लोग क्या क्या करेंगे? पहले तो हम लोग जो है हमारा तालाब कितना बड़ा होना चाहिए, तालाब कितना बड़ा होना चाहिए, और जो है तालाब की गहराई कितनी होनी चाहिए, और जहां हम तालाब बना रहे हैं तालाब की जो मिट्टी कैसी है, तालाब की मिट्टी चिकनी होनी चाहिए, उसमें जो है रेतीली नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तालाब हमेशा आयताकार हो और इसकी जो है जो गहराई 2 मीटर से 1.5 मीटर तक जो है इसमें होनी चाहिए, पानी करीबन 1.5 मीटर तक भरा होना चाहिए, ठीक है। तालाब पूर्व पश्चिम दिशा में होना चाहिए। और जो हमारे पास पुराने तालाब है, पुराने जो तालाब है, हम मई जून में इसको सुखा लेना चाहिए पुराने तालाबों को। इससे क्या है, जो खरपतवार है तालाबों में वो सब जो खरपतवार है वो ठीक हो जाता है। वो जो मई जून में वो सब सूख के जो भी इसमें दिक्कतें हैं तालाब की वो ठीक हो जाती है। हम लोग जो है इससे क्या होता है, जो हानिकारक जो बैक्टीरिया है, जो जीवाणु है, विषाणु है, परजीवी है, जो भी उसके अंडे हैं उसमें जो नीचे छिपे रहते हैं मिट्टी में, वो सब नष्ट हो जाते हैं। तालाब में जो है जो पोषक तत्व जो है जो उसमें जो है और कई चीजें हैं वो सब खत्म हो जाता है, जो उसमें जो हानिकारक चीजें होती है सब खत्म हो जाता है। तालाब में जो है जैसे अनवांछित मछलियां होती है ना, जैसे हम तालाब बना रहे हैं तो उसमें जो है जो अनवांछित मछलियां हैं उसको भी हटा देना चाहिए तालाब बनाने से, मतलब तालाब जो है जिसमें बच्चे डालने से पहले। तो उसमें हमको क्या करना चाहिए, महुए की खली 250 ग्राम, 2500 किलोग्राम एक हेक्टेयर में महुए की खली डाल दो, या आप क्या करो ब्लीचिंग पाउडर डालना है। ये एक हेक्टेयर का बता रहा हूँ मैं। अगर जब आप स्टार्ट कर रहे हो तालाब जो है आपका जो पुराने तालाब है उसमें आप जो बच्चा डाल रहे हैं तो उससे पहले ये तैयारी कर लो आप, ठीक है। बच्चे डालने से पहले ही जो है ये सब तैयारियां करनी है 10-15 दिन पहले। महुआ की खली है और जो ब्लीचिंग पाउडर है ये सब डालना है आपने, ठीक है। तालाब में पानी और मिट्टी की जो एसिडिटी जो है कितना है क्या है ये सब देखना है। तालाब में पानी कैसा है, अगर तालाब में जो है आपका पीएच जो है बहुत कम है और जो पीएच कम है तो उसमें आप लोग करीबन जो है एक हेक्टेयर तालाब में 2000 से 2500 किलोग्राम चूना प्रति हेक्टेयर के हिसाब से डालें आप, ठीक है। और उसमें आप लोग जो है उर्वरक के लिए अपने जो गोबर है, सड़ा हुआ गोबर है, ये गोबर की खाद डालें, सिंगल सुपर फॉस्फेट है, यूरिया है, ये सब तैयारी आपको पहले करनी है तालाब बनाने से पहले, ठीक है। और जो है ये जो आपने जैसे गोबर की खाद डालनी है, कितनी डालनी है एक हेक्टेयर में, 10,000 किलोग्राम हेक्टेयर पर हेक्टेयर, ठीक है। गोबर, उसके बाद आपने सिंगल सुपर फॉस्फेट 200 किलोग्राम हेक्टेयर की दर से और यूरिया आपने 150 किलोग्राम हेक्टेयर की दर से आपने तालाब में डालना है। इसको डालने का एक फायदा ये होता है कि हमारे तालाबों में जंतु प्लवक है और वनस्पति प्लवकों की मात्रा बढ़ जाती है। ये पूरे पूरे साल भर का जो है प्राकृतिक भोजन होता है मछली का।
तो हम लोग जो है, वैसे तो मछलियाँ बहुत सारी मछलियाँ हैं जिनको हम लोग जो है 2200 से ऊपर स्पीसीज हैं, उसमें कुछ कोल्ड वाटर की है, कुछ मीठे जल की है, कुछ मैरीन जो समुद्री है, बहुत सारी है मछलियाँ। लेकिन हम जो है ये देखते हैं कि कौन सी मछली से हमको जो है कम ग्रोथ में ही हम लोग ज़्यादा फायदा उठाएं। तो वो मछलियाँ हमारे पास जो हम जो कल्चर कर रहे हैं यहाँ पर IMC Indian major carp जो हमारे पास कृषि विज्ञान केंद्र में हम कर रहे हैं, इसमें हम लोग रोहू, मृगल, कतला, silver carp, grass carp, common carp, ये हमारे पास मछलियाँ हैं। ये 6 प्रकार की मछलियाँ हैं। तो इनका जो कल्चर हम लोग करते हैं, तो इन मछलियों में हमारे पास क्या है कि जो सबसे ऊपर वाली जो फीडर वाली मछली है वो है हमारे पास जो सबसे ऊपर रहती है, 3 लेयर है ना पानी में। अब हम लोगों ने कैसा ये चूज करा साइंस वैज्ञानिक लोगों ने कि जो है ये मछलियों को, ताकि हमको कम जो है कम समय में हमको ज़्यादा इसकी बढ़वार हो, हमें ज़्यादा पैसा मिले। तो इसके लिए क्या है, 3 तरह की लेयर है। सबसे ऊपर होती है जो सरफेस लेयर है ऊपर, उसमें हमारे पास सिल्वर कार्प और कतला की जो मछलियां हैं वो सबसे ऊपर रहती है। बीच में हमारे पास जो है रोहू है, और जो बॉटम में जो है हमारे पास जो नीचे जो तली में है कॉमन कार्प है और नारायण मृगल कहते हैं इसको, और जो ग्रास कार्प है वो साइडों की जो घास है तालाबों में, बंदों में, साइडों की घास वास वो खाती है। तो इस तरह की मछलियां हम लोगों को कल्चर करना चाहिए। वो हम ये 10 सेंटीमीटर से कम की ये नहीं होनी चाहिए। बच्चे जब डालते हैं एक हेक्टेयर में हम लोग 10,000 से 8,000 से 10,000 बच्चे डाल सकते हैं। ये इसमें इन मछलियों का चयन हमको करना चाहिए, ठीक है। रोहू तालाब, ये जो रोहू है, रोहू का जो ग्रोथ है इन और मछलियों से थोड़ा सा कम है। जैसे हमारे पास सिल्वर कार्प है, ग्रास कार्प है, बहुत फास्ट बढ़ती है, लेकिन ये तीनों का कॉम्बिनेशन, चारों का अलग अलग, आप 3 डालो, 4 डालो, 6, लेकिन 6 जहाँ कल्चर आप कर रहे हो तो उसमें हमको ये देखना है कि हमारा जो फीड का है, हम लोग जो है प्राकृतिक फीड ही दे रहे हैं या हम लोग जो है इसको जो है परिपूरक आहार भी दें। अगर हम लोग प्राकृतिक फूड ही देते हैं, जैसा मैंने बताया पूरा प्रॉपरली खाद वाद डालनी है, उसके बाद जो है इसमें प्लैंकटन पैदा होंगे, जो प्राकृतिक फीड होता है उससे भी ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं होता है। अगर उससे करीबन हमारे पास एक हेक्टेयर तालाब में 2000 से 1500 करीबन जो है प्रोडक्शन होता है। लेकिन अगर हम प्रतिपूरक आहार जो है हम लोग देंगे तो उससे हमारा प्रोडक्शन और 3 गुना 4 गुना बढ़ जाता है, ठीक है। तो हमको प्रतिपूरक आहार भी देना चाहिए, ठीक है।
तो इसमें जो है हम लोगों को क्या करना है, 6 प्रकार की मछलियां है, इसको अनुपात में जैसे हमने कैसे कैसे रखना है। कतला को 20%, मृगल 15, मृगल और ग्रास 15%, सिल्वर कार्प 15, रोहू 25, कॉमन कार्प 10, इस टाइप से हम लोगों को इसको लगाना है। लेकिन हमारे पास जो कॉमन कार्प होती है, कॉमन कार्प बॉटम फीडर है, ये थोड़ा सा क्या इसमें ये दिक्कत ये आ रही है किसानों की भी, हमारे यहाँ भी, ये जो बंद है हमारे बंदों में ये क्या करती है कि बंद को क्षति पहुंचाती है। ये मिट्टी को ये अपना खाने खाते समय तालाबों के नीचे जो जहाँ बॉटम है, बॉटम में वो जो है मिट्टी को खुरकती रहती है, तो इससे किसानों को नुकसान होता है। बार बार ये इससे ये दिक्कत आ रही है कि ये कॉमन कार्प जो है ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है, ठीक है। तो इसमें अब जो है अब बात आती है कि आपने जो है तालाब की तैयारी कर ली, ये तरह की मछली आपने पालनी है इतने तरह, तो आप जो है बच्चा अच्छी अच्छी जगह से जहाँ पर ऑथेंटिक हो, हैचरी हो, वहाँ से आप तालाब से मछली को जो है अच्छी जगह से हेल्दी हो, जहाँ पर बहुत अच्छी हैचरी हो, वहाँ से आप बच्चे को लाएं जो ठीक हो, जहाँ पर उनका जो है स्टेटस अच्छा हो, और जो वहाँ से आप खरीदें बच्चों को। और इन बच्चों को आप लोग जो है उसमें 6 प्रकार की मछलियों के जो 10 फिंगरलिंग का आकार के बच्चे आप डालिए, 8,000 से 10,000 करीबन जो है बच्चे आप डालिए, और उसमें बीच बीच में आप उसको देखिए। अच्छा, बच्चे डालते समय आप क्या करना है, आपने बच्चों को आपने पैकिंग करवाया, वहाँ से ठीक से लाए आप, प्रॉपरली आपने वहाँ से लाना है उसको गाड़ी में ठीक से जो है आपने लाना है, उसमें ऑक्सीजन की कमी ना हो, आपके बच्चे आपके जो थैलियों में जो बच्चे हैं वो मरे ना। आप जब वहाँ तालाब में इसको इनको पहुँचाते हैं, तालाब में आपको क्या करना है, जो थैली में बच्चे आपके रखे हुए हैं उसको पानी में आधे घंटे तक रखें, आधे घंटे तक आप उसको रखें। उससे क्या होता है कि उसका तापमान दोनों का, थैली का और पानी का, वो बराबर हो जाता है। वो तापमान आप उसको आधे घंटे बाद आप देखिए, उसको धीरे धीरे तालाब में आप धीरे धीरे उसमें डालिए, ठीक है। जैसे कि ये हमारे पास है रोहू, कतला, silver carp, grass carp, common carp, ये हमारे फार्म में है ये मछली, ठीक है। तो आप इस तरह से आप लोग जो है ये सब कर सकते हैं। इसमें जो है कृषि से मत्स्य पालन, जो एग्रीकल्चर के साथ जो मछली पालन कर सकते हैं। देखो आजकल क्या है, आजकल समय बदल गया है, आजकल समय वो नहीं रहा है कि हम लोग जो है साहब एक ही चीज़ पर डिपेंड रहेंगे, मछली पालेंगे बस, बाकी कुछ नहीं करेंगे। लेकिन हम जो है जैसे मछली पालन के साथ हम लोगों ने क्या करा, कृषि भी कर रहे हैं साहब, ठीक है, और बतख पालन है, मुर्गी पालन, ये सब कर रहे हैं। तो कृषि सह मत्स्य पालन में हम लोग क्या करना है, तालाब के बंधों पर विभिन्न प्रकार की सब्जियां, जैसे हम लोग क्या है सब्जियां लगा सकते हैं, बैंगन है, मिर्च है, पालक है, खीरा है, करेला है, आम है, पपीता है, अनार है, ये सब उसका उत्पादन आप अच्छे तरीके से कर सकते हैं।
और जो तालाब का पानी है, जहाँ पर पानी नहीं है किसान भाइयों के लिए, आप तालाब के मेड़ों पे इसको लगाइए। और जो पानी है, आप जो तालाब का पानी है वो बहुत अच्छा होता है, उसमें बहुत अच्छा पैदावार होगी अगर वो पानी आप इसमें डाल रहे हैं मेड़ों पे, जहाँ जहाँ आपने सब्जियां लगा रखी है, इससे पैदावार आपकी बहुत अच्छी बढ़ जाएगी, ठीक है। और उसके बाद हमारे पास आता है जैसे ये आपका क्या कहते हैं, बकरी पालन, ठीक है। बकरी पालन भी एक बहुत अच्छा व्यवसाय है। तालाब के साथ साथ आप लोग मछली पालन जहां आपके पास है तो उसी पे मेड़ पे आप बकरी पालन भी कर सकते हैं। एक बहुत अच्छा साधन है बकरी जो है भाई, इससे बहुत आपकी आमदनी भी अच्छी हो जाएगी बकरी पालन से, साथ में आपकी मछली भी पल रही है, ठीक है। और आप उसको प्रॉपरली देखें कि कौन सी ब्रीड हम बकरियों की पालें, अच्छी वाली हो, ठीक है। तो आप हम 1 हेक्टेयर तालाब के लिए हम करीबन 40 से 50-55 बकरियां रख सकते हैं, वो बहुत इनफ है, ठीक है। अब इसमें क्या होगा कि बकरी से मत्स्य पालन में क्या होता है कि जो बकरी का मल है, मूत्र है, ये काफी, इसमें काफी पोषक तत्व तो पाए जाते हैं, जिसमें तालाब की उर्वरक शक्ति काफी अच्छी होती है। 1 हेक्टेयर तालाब में जो है जितनी 50 से 55, 40 से 55 करीबन बकरी आप रख सकते हैं, ठीक है। इस टाइप से ये चित्र दिया है हमने, ये हमारे यहाँ का है। ये देखो बकरी का शेड आप हमने बनाया है, ऐसे आप लोग बकरी का शेड तालाब के ऊपर बना सकते हैं। इससे डायरेक्ट जो है, जो उसका जो है, जो भी है उसका जो सब नीचे तालाब में गिरेगा, जो भी खाना है, जो भी इसका जो है ये यूरिन है और ये सब जो है, ये बहुत इसमें पोषक तत्व होते हैं, ठीक है। अब आप ये लगाइए, ये जो बकरी पालन है, वैसे तो हम लोग ये बातें करते हैं 1 हेक्टेयर तालाब में अगर ठीक से हम करें 3,500 से 4,000 किलो मत्स्य पालन कर सकते हैं हम लोग, अगर हम लोग ये जो है बकरी पालन करें तो। इसमें आप ये देखिए 4,500 किलो हमारे पास क्या हो गया, 120 रुपए के हिसाब से अगर हम लोग ये लगाते हैं 4,000 किलो या 3,500 से 4,000 किलो अगर हमारा ये जो है फिश निकल रहा है तो ये 120 के हिसाब से हमारे पास 4,80,000 का हो जाता है, ठीक है। और जो बकरी का मांस है ये करीबन जो है 50 बकरियों का 1500 किलो मान लो आप, 450 रुपये किलो मीट है, तो ये 6,75,000 का ये मीट हो गया। तो आपकी सकल आय हो गई 11,55,000, और उसमें लागत आपने जो लागत है फीड है और है वो 3,65,000 करीबन आपकी लागत आ गई। तो कुल आय आपकी कितनी हुई 7,90,000, ये शुद्ध आय आपकी बनी ये बकरी पालन से, अगर आप ये बकरी पालन करते हैं। ये भी एक अच्छा साधन है, ये किसानों के लिए अगर करें तो बहुत अच्छा है, ठीक है। अब इसके बाद आप जो है मत्स्य सह मुर्गी पालन, हेलो, मत्स्य सह मुर्गी पालन,
दे दे दे।
मत्स्य से मुर्गी पालन है। इसका मुख्य उद्देश्य तालाब की उर्वरकता बढ़ाना होता है, ये भी यही है। आप आवाज कम करिए, आवाज किसी की आ रही है, आवाज म्यूट करिए। मत्स्य से मुर्गी पालन भी एक बहुत अच्छा व्यवसाय है किसान भाइयों के लिए। जो किसान भाई जिनके पास कम जगह है और जो है तालाब के साथ साथ ये मुर्गी पालन का भी आप कर सकते हैं। इसका मुख्य उद्देश्य जो है तालाब की जो है उर्वरकता बढ़ती है, मछलियों की वृद्धि भी इसमें अच्छी उपज होती है।
का कर दी ना।
1 हेक्टेयर तालाब में हम लोग 250 से 300 मुर्गियां इसके लिए काफ़ी हैं। इसमें जो है तालाब के साथ साथ जो है मछलियों के साथ साथ हम लोग जो है मुर्गी के अंडे, मुर्गी का मांस, ये सब बेच सकते हैं। तो ये इसमें भी कैलकुलेशन हमने करा है। तो ये अगर जो है हम लोग ये करते हैं तो इसमें हमारे पास जो है 4000 किलो के आसपास में ही अगर हम अच्छे तरीके से इसको देखभाल करते हैं तो इसमें 4,80,000 रुपये आपका जो है मत्स्य की बिक्री हो जाएगी। और अंडे आपके जो है 300 से 500 मुर्गियां हैं, तो ये जो है आपके जो है अंडे भी काफ़ी हो जाएंगे उसमें जो है, ठीक है। 5 रुपए के हिसाब से भी आप लगाते हैं, 1,10,000 जो है अंडे हो गए, तो 5 लाख,
यदि तैयार बस आदमी लज्जा जाएगा फटाक से कर लो।
ठीक है। और मुर्गियों का जो मांस है ये जो 1200 से 300 किलो ये जो है आप ये मुर्गियों का मांस ये भी बेच सकते हैं। 1,87,000 ये करीबन आपका जो है ये मांस जो है आ गया। तो आपकी सकल आय 12 लाख कुछ हो गई है। तो इसमें जो लागत लगी आपकी 5,50,000, इसको आप इसमें से माइनस कर दो, 6,67,000 करीबन आपका ये मुनाफा हो जाएगा अगर आप ये पालन ठीक से करते हो तो,
हम्म।
ठीक है। और अब हम आपको बताएंगे ये जो है तालाबों में बतख पालन। वैसे तो तालाबों में जो बतख हैं ये बहुत ही लाभकारी है, ठीक है। इसमें क्या है कि हेलो, आपका जो आवाज आ रही है बहुत, आप म्यूट करिए आप लोग,
अभी आ गए आयुष भैया, आ गए
ठीक है। 1 हेक्टेयर तालाब में हम लोग 200 से 250, 200 से 250 करीबन बतख पाल सकते हैं। इसमें इंडियन रनर, खाकी कैम्बल की प्रजाति अच्छी प्रजाति मानी जाती है। ये प्रजाति बहुत ही अच्छी प्रजाति है, इससे आप अच्छा प्रोडक्शन कर सकते हैं।
आसानी से।
और यह तालाब में जो ऑक्सीजन को भी बढ़ाती है बतख, जब उसमें कूदती है पानी में, चलती है और नीचे जो मिट्टी में जो है उधर उधर खुरकती है, तो ये जो है काफ़ी तालाब एक तो ऑक्सीजन को बढ़ाती है और बतखें जो भोजन की खोज में पानी में डुबकी मारती रहती है।
ठीक है। और इसके बतखों के जो मांस है, अंडे हैं, इससे जो है बहुत बेनिफिट्स हो सकता है, ठीक है। तो ये भी एक अच्छा है बतख पालन। 200 से 250 बतख आप एक हेक्टेयर तालाब में रखिए, उस हिसाब से कैलकुलेशन कर लीजिए आप लोग। तो इसमें जो है मछली पालन में भी आप करीबन जो है 3,500 से 4,000 किलो मछली आप उत्पादन कर सकते हैं।
नहीं, ये नहीं।
4,80,000 की हुई 120 रुपये के हिसाब से मैं कम लगा रहा हूँ, ज़्यादा भी हो सकती है अगर आप ठीक से करें ये काम।
बोल रहा है।
और उसमें अंडों की संख्या अगर ये जो है अंडे भी करीबन आपके 18,000 करीबन अंडे पैदा हो जाएंगे इसमें, अगर ठीक से आप लोग इसको देख रहे हैं। और बतख जो है मांस 600 किलो, ये जो है 500 से 600 बतख जो है आपकी, तो इसमें करीबन आप 150 रुपये के हिसाब से भी अगर बेचते हो उसको 90,000 रुपये आपके मांस के हो गए, अंडों के हो गए, तो टोटल आपने कमाया 6,60,000 टोटल हो गया। लागत इसमें 2,58,000 लागत आई और आपकी टोटल इनकम हो गई 4,02,000 रुपये। इस हिसाब से आप ये कर सकते हैं। ये भी एक बहुत अच्छा आय का बड़ा अच्छा स्रोत वो है, ठीक है। बतख पालन ये हमारे यहाँ ये जो है इस टाइप से हम लोगों ने पाल ये करा है, ये है, ठीक है। ये देख लीजिए आप लोग, ये बतख पालन का ये वाला। और इसके बाद हमारे पास जो हम लोग यहाँ करते हैं Integrated fish farming, हमारे IVRI में KVK में हम लोग कर रहे हैं। और उसके बाद हमारे पास ये डेयरी का भी है, डेयरी भी है। डेयरी पालन भी अगर आप साथ साथ करें, बतख पालन है, मुर्गी पालन है और डेयरी पालन है और बकरी पालन है, ये बहुत अच्छा है। और कहीं कहीं जो है आप लोग सुअर पालन का भी है लोग करते हैं, ये भी ठीक है। सुअर भी जहाँ पर उस सुअर का भी आप करीबन 40 से 50 करीबन सुकर रखिए, ये भी किसान लोग कई लोग सुकर पाल रहे हैं, तो बीच में मछलियों का भी गड्ढा बना दीजिए, तो उसका जो है 70% जो उसका अवशिष्ट पदार्थ है वो डायरेक्ट तालाबों में जाता है, तो वो जो बहुत ही अच्छा उर्वरक का एक स्रोत है। उससे आप जो है आपको पूरे साल भर में तालाब में अन्य कुछ चीज़ डालने की आवश्यकता नहीं है, उससे बहुत अच्छा प्रोडक्शन हो जाएगा। वैसे ही हमारे पास डेयरी है, डेयरी से मत्स्य पालन। डेयरी में आप करीबन 1 से 2 या 4 गाय या भैंस आप रख सकते हैं, लेकिन इसमें एक दिक्कत है, आप डायरेक्ट जो है गोबर को तालाब में ना डालें डायरेक्ट, इसमें मीथेन गैस निकलती है, ठीक है। इसमें एक छोटा सा टैंक बना दीजिए, ठीक है। वो जो टैंक है उसमें जो गोबर है वो सारा पहले टैंक में आएगा, उससे मीथेन गैस निकलती है, उससे आप गैस भी बना सकते हैं। अदरवाइज आप उसको जो है टैंक में इकट्ठा करिए, तो उसके बाद आप उसको बचा हुआ गोबर को जो तालाब में डालें धीरे धीरे, ठीक है।
ये इस टाइप का मैं दिखाऊँ आपको, हमारे यहाँ ये ऐसे आप डाल सकते हैं। हमारे एक चित्र में आपको बताऊँ, ठीक है, ये कहाँ गया चित्र, एक मिनट अभी थोड़ा सा। ये तालाब में जो है आप ये जो गाय भैंस डेयरी पालन भी बहुत अच्छा है, डेयरी पालन के साथ मछली पालन, भाई दोनों फायदे हो गए आपके, डेयरी भी पल रही है आपकी, मछली भी पल रही है, है ना, तालाब की उर्वरकता भी बढ़ रही है, आपको ज़्यादा खर्चा भी नहीं लगा आपका। ये देखो हमारे यहाँ जो बन रहा है ना, देखो बतख है, बतख भी तैर रही है, और जो हमारे पास डेयरी है ऊपर देखिए आप चित्र में देखिए, डेयरी में हमारे पास ये है, यहाँ से जो है डेयरी से टैंक में ये गोबर आता है, गोबर के उसके बाद हमने ये पाइप के थ्रू तालाब में ये गोबर आता है, पानी और उसका जो है, तो ये बहुत ही अच्छा उर्वरकता का काम करता है ये तालाब में। इससे जो है जू प्लैंकटन, फाइटोप्लैंकटन बहुत अच्छे ग्रोथ करते हैं। आपको ज़्यादा लागत नहीं है, आपकी कुछ नहीं आएगा। किसान भाई जो है हम ये चाह रहे हैं कि कम से कम लागत में आप जो है अच्छी पैदावार करें, आपको ज़्यादा पैसा ना लगाना पड़े, ठीक है। अगर आप एक्स्ट्रा नहीं कर पाते हैं तो इस तरह से आप लोग जो है गोबर वोबर उसमें डालिए, जो आपके पास कल्चर बना हुआ है, इससे भी आप जो है अपना बहुत अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। ये हमारे पास ये भैंस है हमारे, ये देखिए, ये 2 से 4 या भैंसे गाय आप रख सकते हैं 1 हेक्टेयर तालाब के लिए। इसमें करीबन 2,500 से 3 हज़ार किलो मछली जो है एक साल में पैदा हो जाती है 1 हेक्टेयर तालाब में। और दूध आपका जो है एक साल में करीबन 7,000 किलो से किलो करीबन अप्रोक्स हमने लगा रखा है, जो कि 50 रुपये के हिसाब से 3,50,000 हो जाता है। तो करीबन जो 7,10,000 टोटल आपका सकल आय हुई। लागत आपका 3 लाख लागत आ गई, कुल आय आपका जो है 4,10,000। ये आपको डेयरी पालन से ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। ये हमारा तालाब है कृषि विज्ञान केंद्र का, IVRI, ये देखिए आप, ठीक है। तो आप कहने का मकसद ये है, आप जो है केवल खेती पर ही निर्भर ना रहें, खेती के साथ आप लोग क्या करें, आप लोग जैसे बतख पालन, मुर्गी पालन, ये मतलब ये है कि अगर एक चीज़ आपका फेल हो गया, कोई नहीं चल रहा, तो दूसरी चीज़ से आपकी आय, आप लोग जो है पैसा आपका मिलता रहेगा, चलता रहेगा। मुर्गी पालन है, बतख पालन है, बकरी पालन है, ठीक है, गाय पालन है, गाय जो है डेयरी, तो आप सब चीज़ इन चीज़ों से जो है अच्छा आप कमा सकते हैं। तो इसी तरह से अगर आप करेंगे तो मैं ये समझता हूँ कि बहुत अच्छा आप लोग जो है प्रॉफिट कर सकते हैं किसान भाई। ये हमारा ये मुर्गी पालन का ये शेड है, ये हमने मुर्गियाँ रखी है ऊपर, और नीचे ये हमारे यहाँ तालाब है, जो मुर्गियों का जो पिष्ट पदार्थ होते हैं ये नीचे गिरते रहते हैं। तो ये हम लोग दोनों चीज़ें ऐसे किसान ऐसे ही मॉडल है, ये आप इसी तरह से कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा आप करें तो बहुत अच्छा है। ये हमारा बकरी पालन का शेड है, ठीक है। ऐसा अगर करें आप तो बहुत अच्छा हो सकता है। ये हमारे यहाँ जो है फार्म में रोहू, कतला, silver carp, common carp, common IMC है हमारे यहाँ ना। इस तरह से आप लोग ये कर सकते हैं और बहुत अच्छा आपका मुनाफा हो सकता है अगर आप इस तरह से करें। ये एक बहुत ही लाभकारी, इससे इसमें आपका ज़्यादा पैसा भी नहीं लगेगा, ठीक है। भाई ये है कि आपने पहले ये देखना है कि तालाब का चयन करना है ठीक से, कहाँ पर है, वहाँ पानी की व्यवस्था हो, प्रॉपरली हो, पानी हो, और उसको देखते रहें तालाब को। आप इसमें से ही 1-2 यूनिट जैसे जो भी आप लगा सकते हो ये कर सकते हैं। Integrated fish farming बोलते हैं इसको, समेकित मत्स्य पालन। ये जो है इससे नुकसान नहीं हो सकता आपका, इससे फ़ायदा ही होगा। आप ज़्यादा से ज़्यादा ये जो है करें और इससे आपको फ़ायदा ही होगा। आप कोशिश करें, कोई दिक्कत हो तो बताएं। इसमें पहले पानी वानी की भी जांच कर लिया करो बीच बीच में ना, कि पीएच कितना है। सबसे पहले तो आप हमेशा ये देख लिया करो तालाब में क्या स्थिति है, तालाब में देखो कि कोई बीमारी तो नहीं है, बीच बीच में देखते रहो करो, जाल भी चलाते रहा करो कि कितना, जब आपने बच्चा डाला उसके बाद जो है एक डेढ़ महीने बाद आपने देखा जब कि जो है आपने जाल चलाया कि मछली कितनी बड़ी है, कोई बीमारी तो नहीं लगी है, है ना। तालाब में कोई तालाब में अंदर जो है गैस तो नहीं बनी है, अमोनिया है, कई चीज़ें हैं, और डीओ कितना है पानी का, पीएच कितना होना चाहिए, ये सब आपको नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। देखो बायोफ्लॉक और पॉन्ड में क्या अंतर है मैं आपको बताऊं।
वही पंगास, क्योंकि मैं करने जा रहा हूँ कैटफिश,
बायोफ्लॉक ऐसा होता है कि छोटे से टैंक में हमने क्या करा, मछलियों के लिए जो है, जो क्या होता है कि तालाब में क्या होता है कि जब मछली हम डालते हैं, मछलियों के साथ साथ तालाब में क्या होता है कि जो मछली का चारा होता है उसमें जो है जो उसका वेस्ट होता है मछली का खाने के बाद, उस जमीन में उसमें तालाब में बॉटम में गिरता है, गिर गिर के वो लेयर बन गया, बहुत उसमें गंदगी पैदा हो गई। अब साहब वो गंदगी पैदा होने के बाद उसमें गैस बन गई और वो गंदगी हो जाती है। तो वो जो गंदगी है बायोफ्लॉक में, जो खाना आपने दिया, गंदगी नीचे जमी, वो गंदगी कन्वर्ट हो गई किसमें, एक बैक्टीरिया होता है, वो बैक्टीरिया ने खाना प्रोटीन में कन्वर्ट कर दिया वो खाना, वो गंदगी खाने में पैदा हो गई।
वो बैक्टीरिया अपने आप कंट्रोल हो जी।
तो वो है। अब तालाब में तो ऐसा कुछ है नहीं, अब उसमें वो जो गंदगी है, गंदगी आपने खाना, और बाकी उसमें पानी भी ज्यादा नहीं लगता है, उसमें पानी आपने एक बार भर दिया 3-4 महीने में छुट्टी।
तो बचत तो है उसमें।
जी।
अब उसमें कई चीज आप देख लीजिए कौन सा बढ़िया क्या है, तो ठीक है।
3 महीने से वही पानी है हमारे में।
अब तालाब का प्रोसेस अलग है, बायोफ्लॉक का अलग है।
जी
बायोफ्लॉक में प्रॉपर आपको ट्रेनिंग करनी पड़ेगी प्रॉपरली, जो है उसको लाइट 24 our light चाहिए उसके लिए। थोड़ा सा भी लाइट हट गई तो सब मछलियां मर जाएगी, ठीक है। तो ये चीज है, ठीक
सर, तो आईवीआर में बायोफ्लॉक की ट्रेनिंग का कोई है अभी?
है,
सर बायोफ्लॉक की ट्रेनिंग का सर कोई प्रोसीजर है अभी आईवीआर में?
बताएंगे बताएंगे आपको, बायोफ्लॉक का भी मैं बताऊंगा, मैं मेरा एक वो लेक्चर होगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
जी, thank you.
और कोई बताइए, अभी ये मैं धीरे धीरे बता ही रहा हूँ, बताइए और बताइए।
अच्छा सर जी, तालाब की गहराई जैसे आपने बताया कि 2 फीट तक होना चाहिए,
हाँ, 2 से 2.5 मतलब तो 2 फीट में 1.5 मीटर तक करीबन पानी उसमें होना चाहिए कम से कम।
तो ये धूप में तो फिर पानी, धूप में तो पानी काफी गर्म पड़ जाएगा ये,
कोई नहीं, अगर आपका डायरेक्ट है तो गर्म तो पड़ता ही है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, गर्म पड़ने दो, वो आपको जो नहीं नहीं कुछ नहीं होगा।
तो उससे मछली को तो कोई दिक्कत नहीं होगी? अच्छा अच्छा। अच्छा, अगर गहराई 4 फीट या 5 फीट रख दी जाए तो?
ये टैंक।
5 फीट में ये है ज़्यादा होगा ना, जो आपको कैसे बताऊँ मैं, ज़्यादा गहराई से क्या होता है ना, वो ज़्यादा बहुत ज़्यादा गहराई होगी तो जो छोटे बच्चे होंगे या जो तो सांस लेने में क्या होता है ना, जब मछली ऊपर तक आती है तो दिक्कत हो जाती है उसको, छोटे बच्चे मर जाएंगे जब तक ऐसे, तो ज़्यादा गहराई भी ठीक नहीं है। मतलब ये गर्मियों में ज़्यादा आप पानी भर दो थोड़ा सा ना, ताकि ठंडक करे, गर्मियों में थोड़ा कर सकते हो ऐसा ज़्यादा।
अच्छा अच्छा।
और उससे क्या होता है, सूर्य की किरणें जो है डायरेक्ट नहीं पड़ेगी, जो सूर्य की किरणें पड़ेगी, जो अंदर छोटे छोटे जीवाणु होंगे पादप, वो भी फोटोसिंथेसिस करते हैं, सूर्य के प्रकाश संश्लेषण करते हैं सूर्य के किरणों के साथ। तो ज्यादा गहरा होगा तो वहां तक नहीं पहुंच पाएगा वो।
हेलो
हाँ यादव जी बताइए।
सर, मैं ये सवाल पूछना चाहता हूँ सर, जैसे हम एक साथ में कितने प्रकार की मछलियों के बीज को डाल सकते हैं?
एक साथ में आप 6 प्रकार की मछली डाल सकते हैं आईएमसी में।
सर कौन कौन सी?
रोहू, कतला, grass carp, common carp, Narayan, और आपका जो है कॉमन हो गई, 6 हो गई। रोहू, कतला, grass carp, common carp, मृगल, और एक और है।
जी। ये सर ये कितने दिन में तैयार हो जाएंगी?
ये ऐसा है ना, डिपेंड करता है। अगर आप ये मछलियों को डालने का ये है कि लोगों को इसकी नॉलेज नहीं है। लोग क्या करते हैं, जैसे सर्दी आ गई, सर्दी में बच्चे डाल देंगे। मैंने देखा कई लोगों को, भाई सर्दी में कुछ नहीं बढ़ेगा मच्छी के बच्चे सर्दियों में क्या होता है ना, सर्दियों में ग्रोथ नहीं होती है। तो हमेशा जो भी किसान भाई मछली पालन के ट्रेनिंग करें, जो आपको इसकी नॉलेज जानना चाहें, तो आप सबसे पहले तो आप लोग जो है फरवरी के बाद प्लानिंग करें, पूरा तैयार कर लो कि अपना तालाब वालाब को फरवरी के बाद मार्च फरवरी में आप लोग बच्चों को डाल दीजिए।
जी जी
थोड़े बड़े साइज के बच्चे आप डालोगे, थोड़ा महंगा तो आएगा, तो वो जो है बहुत अच्छा ग्रोथ करता है।
जी जी जी
उसको ना तो कोई जल कौवे खा सकते हैं, ना कीड़े और चीजें, थोड़े बड़े होंगे तो जल्दी भागते हैं।
जी।
आप अगर मार्च में डालते हैं, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, अगस्त तक 6, 7, 8, 6, 7 या 8 महीने तक आप ग्रो हो जाएगा एक साल में।
अच्छा सर, मतलब कोई भी मछली डालेंगे तो 8 महीने के अंदर ही ग्रोथ होगा, उससे पहले कोई ऐसा हाइब्रिड नहीं है जो 2-4 महीने में?
पहले भी हो सकता है, देखो आप डिपेंड करता है फीड आपका, अगर अलग से फीड डाल रहे हो कर सकते हैं। जैसे ग्रास कार्प जो है बहुत जल्दी ग्रोथ करता है, ये घास खाती है।
अच्छा, 4 महीने में, 3 महीने में।
आप क्या करो, घास थोड़ा थोड़ा डाल के डालते रहो। रोहू थोड़ी, रोहू कम खाएगी, रोहू में क्या है, आप डिपेंड करता है फीड कैसा है।
उसमें बरसीन।
डाल सकते हैं खाने के लिए नहीं है।
कार्प अगर ये 4-5 महीने, ये 6 महीने तक लगा लेती है। जैसे ग्रास कार्प है ये बहुत जल्दी बढ़ता है, ठीक है,
सर जैसे ग्लास है, ग्लास कार के लिए जैसे हम बरसीन है, बरसीन को उसमें काट के डालते रहें तो उससे भी कुछ फायदा होगा?
हेलो।
बहुत फायदा होगा, ठीक है, बहुत फायदा होगा।
जैसे हम सर जी अपने खेत में जैसे एक तालाब, एक में तालाब है बना हुआ, तालाब के पड़ोस में ही थोड़ा सा हमने बरसीन बो रखी है, उसमें से रोज थोड़ी थोड़ी काट के डालते रहेंगे तो उससे कामन कार होती है ग्लास कार के लिए?
वो ये केवल ग्रास कार्प ही खाती है, ठीक है। उससे क्या होता है, फायदा ये होता है, आप जो ग्रास कार्प खा रही है ना, तो ग्रास कार्प, सिल्वर कार्प, उसके साथ और मछली भी पल जाती है।
जी जी।
जो उनका जो बेस्ट होती है ना, बेस्ट दो के साथ एक और मछली पल जाएगी, दो या तीन, उनका जो बेस्ट निकलता है ना, खाया उन्होंने वो बेस्ट निकलता है, वो जो बॉटम फीडर मछलियां वो भी खा लेती है।
जी जी जी।
आ रही समझ में?
ठीक है, thank you sir.
ये है। और वैसे तो आप लोग जो है आजकल ये 6 प्रकार की मछलियों के अलावा लोग और भी पाल रहे हैं, पंगेशियस मछली है, लेकिन वो आंध्रा की मछली है, उसका थोड़ा वीडियो मैं बताऊंगा आपको, आप जुड़े, वीडियो वीडियो होगा, मेरा लेक्चर होगा तब मैं दिखाऊंगा आपको उसको। हमारे
हेलो।
ठीक है।
यहाँ।
हेलो।
हाँ जी बताइए सर।
सर मैं प्रदीप बोल रहा हूँ आगरा से।
वेरी गुड प्रदीप जी। हाँ जी,
जी। मैं सर समृद्धि इंक्यूबेटेड हूँ सर, 2019 बैच में फर्स्ट जो समृद्धि बैच हुआ था अपने यहाँ स्टार्ट IVRI से।
अच्छा जी,
जी सर। तो सर मैंने अपना फार्म देखा है सर, मैं ये जानना चाहता हूँ पंगेशियस हम लोग सिंपल पॉन्ड में कर सकते हैं क्या?
हाँ हाँ, क्यों नहीं कर सकते, सिंपल में कर सकते हैं, लेकिन पंगेशियस के साथ दिक्कत क्या है ना, तो आप जो है टेम्परेचर वाले में ही करेंगे।
जी
जैसे अभी मार्च के बाद ना, मार्च से मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, मतलब सितंबर अक्टूबर, मतलब जब ठंड आती है, ठंड से पहले पहले आप कर सकते हैं, वो ठंडी झेल नहीं सकती है।
जी। Okay okay.
तो आप इसी मौसम में उसको प्लान करिए, बच्चे ला के उसको पालिए, ठीक है, और अलग से फीड दीजिए, फ्लोटिंग फीड तो हो सकता है, वो हाई डेंसिटी में उसको आप पाल सकते हैं।
अच्छा अच्छा, क्या साइज का डाल? Okay okay.
अच्छा सर, अभी ये अक्टूबर चल रहा है तो अक्टूबर में हम डाल सकते हैं क्या, जो महीना आ
ओके सर अब।
नहीं नहीं नहीं, अब नहीं, अब तो ठंड आ रही है, ठंड में ये झेल नहीं पाएगी ना ये मछली जो है, गर्म उसको वो करती है ना, ज्यादा गर्म हो, ठंडे में नहीं, ठंडे में मरने लग जाएगी ये।
रहा है?
जी जी जी।
अच्छा अच्छा, तो अभी कौन सी मछली से डाली जाए इस वक्त अगर शुरुआत की जाए?
देखो वैसे तो प्लानिंग आप कर लो, लेकिन सर्दी के मौसम में आप डालने से क्या फायदा, आप फरवरी के बाद प्लानिंग।
जो फायदा है, वो ऊपर करा हुआ है ये वो, तो मैंने भी रहने दिया भैया। नहीं अपना करो।
हाँ बताइए बताइए
ये क्या फेंकने हैं चेक?
जी, बताइए आप कौन? आप अर्जुन कपूर। हाँ जी अर्जुन कपूर
करना है।
Yes sir.
जी।
सर मैं कह रहा था कि हम बायोफ्लॉक में भी नहीं पाल सकते पंगेशियस को,
हाँ पाल सकते हैं,
मतलब अक्टूबर नवंबर में।
हाँ पाल तो सकते हैं, लेकिन डिपेंड नहीं, आप पाल तो सकते हैं लेकिन उसको टेम्परेचर का मामला है ना, तापमान।
नहीं तो उसमें तो पानी लगातार रन करता रहता है, तो उसमें तब भी दिक्कत आ सकती है।
अरे वो तो ठीक है, वो पानी ठंडा भी तो हो जाएगा, ठंडा नहीं होगा, उसके लिए आपको लगाना पड़ेगा सिस्टम। यहाँ पर वो तापमान नहीं है इस इलाके में हमारे यहाँ।
अच्छा सर। और आरएस सिस्टम में
हाँ RAS system वो बहुत महंगा होता है, हर किसान नहीं कर सकता भाई उसको, उसमें तो लगा हुआ है
तो हम जी हम तो आरएस सिस्टम में डाल सकते हैं।
भाई RAS system उसी का, लेकिन टेम्परेचर का ध्यान रखना है, तापमान का।
जी धन्यवाद।
बस तापमान अगर आप सही कर सकते, तापमान अगर हो जाए टेम्परेचर तो कोई दिक्कत ही नहीं, तब तो उसमें पाल सकते हो। लेकिन टेम्परेचर रहेगा सर्दियों में, अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी में जब पाला पड़ता है, कोहरा पड़ता है, तो दिक्कत है ना, सब मर जाएगी मछलियां।
जी जी
तो हम ऐसा काम नहीं करेंगे जो तुमको नुकसान हो, वही काम करो जो फायदा हो।
जी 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 ओके,
कि हम लोग है बोलो साहब पालो आप, ऐसा नहीं। जो मछली ठीक हो कम पैसे में, तुम्हारे पैसे ना लगे।
thank you sir. जी
किसान भाई जो भी हमारे यूथ है बेचारे मेहनत कर रहे हैं, कम पैसे में है आपको मुनाफा कैसे हो, अच्छा अच्छा पैसा कैसे कमाएं, ये हमारा टारगेट है। ये नहीं कि नौटंकी करनी है, वैसा नहीं है। कम, आप कम पैसे में कम खर्चे में, खर्चा आपका कम होना चाहिए ना या ज्यादा होना चाहिए, बताइए
कम होना चाहिए।
कम ही होना चाहिए।
सही कह रहे हैं।
जी, बताइए बताइए जी। आप जुड़े हैं गुलाम मुस्तफा,
जी जी सर।
हाँ जी बताइए मुस्तफा जी। हेलो सर, नो अच्छा ठीक, thank you sir. Sir
हो गई सर।
ji sir, ji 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 sir, एक मिनट। हाँ बताइए, आप बताइए क्या है, बताइए।
यही मालूम करना था कि अभी जैसे अगर कोई मछली डाली है तो इस वक्त नहीं डालना बेहतर नहीं है।
चलो आप कल जुड़िए, ठीक है, हो गया। Thank you सभी लोगों को, बहुत बहुत मेरा धन्यवाद, आप लोग जुड़े।
ठीक है, thank you.